में हमको कान में सुनाई दिया हमारे जो मतलब बड़े भैया के जो बहू हैं तो वो बोले कि अरे रूपा का एक्सीडेंट हो गया।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो हम इतना सुने तो हमारा दिमाग उड़ गया।
हम्म।
पटना में जाने के बाद इसकी हालत तो साहब देख के हम तो एकदम हमारा दिमाग खराब हो गया।
तब तक आपकी भतीजी जो थी पटना चल गई थी। तब तक रेफर डॉक्टर कर दिया था।
पटना चले गए थे। हाँ ये पूरे मरी मरी हुई अवस्था है ये एकदम जैसे तो पूरा मर ही गई थी आप।
हाँ। एक तरफ सरकार बेटी बचाओ और बेटी की नारा देती है और बेटियों पर जो है खर्च करती है, कई तरह की योजनाएं लाती है, लेकिन दूसरी तरफ बात करें तो बेटियां सुरक्षित नहीं है, महफूज नहीं है। यदि प्रश्न होता है सरकार पर, सरकार की सिस्टम पर, पुलिस पर कि जब लड़कियां बेटियां बिहार की जब सुरक्षित नहीं होगी तो पढ़ेगी कैसे? आपने देखा होगा दो महीना पहले सोशल मीडिया पर खूब ये वीडियो वायरल हुआ था और ये फोटो चूंकि वो, वो बच्ची जो थी एक्सीडेंटल की अवस्था में थी, पूरा बेहोशी की अवस्था में थी और कई लोग पहचान नहीं पा रहे थे। कई लोग सामाजिक सोशल वर्कर जो थे उस वीडियो को जो है उस फोटो को शेयर किया था और आ, परिवार तक पहुंचाने का प्रयास किया था। बहरहाल पहुंच गया वीडियो। उसके बाद परिवार वाले जागे और उस परिवार वाले अस्पताल जाते हैं, उसके बाद इलाज करवाते हैं। करवाने के बाद क्या कुछ घटना होता है, क्योंकि उन्हीं के घर पर है, हम जानने का प्रयास करेंगे। क्योंकि सरकार एक तरफ जो है पढ़ाने की बात करती है और बेटी को बढ़ाने की बात करती है, लेकिन बिहार में क्या स्थिति है आप वीडियो में पूरा बने रहेंगे, देखिएगा क्या स्थिति है। हमारे साथ में वही बेटी, वही पीड़िता बेटी की चचा हैं। क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम संजय पासवान है सर।
अच्छा, ये चौबीस तारीख की घटना है आपकी भतीजी के साथ में, कैसे पता चला था आपको?
जी हाँ। जी उस दिन इसका जन्मदिन भी था।
अच्छा, जन्मदिन था।
इसका जन्म भी दिन भी था।
हाँ।
तो ये तो मतलब बाईस से इक्कीस तारीख को छठ पूजा हो, हो रहा था तो उस टाइम आई थी ये।
हाँ। हाँ।
तो फिर बाईस तारीख को ये फिर चली गई।
हाँ।
तो तेईस गुजरा, चौबीस का, चौबीस को हम लोग, हम तो यहीं पे थे, हम नवादा में नहीं थे।
हाँ।
तो अचानक हमारी जो छोटी थी, हालांकि हम भी नवादा में थे, किंतु ये सब घटना का क्या था हमको मतलब संज्ञान में नहीं था।
हम्म। हाँ। हाँ।
हालांकि ये जो है सदर अस्पताल में हम सुनते हैं, ऐसे सुनने में आया है कि दस ग्यारह बजे से ही वहाँ पर था, किंतु हम लोग को किसी को जानकारी नहीं था नहीं था।
हाँ। जानकारी नहीं हुआ था। कैसे आपको सूचना प्राप्त हुआ?
फिर हम नवादा से हमको आते आते सर पाँच बज गया।
अच्छा।
पाँच बजे तो हम हाथ पैर धो के और कपड़ा खोलने गए थे।
हम्म। हम्म।
इतना में हम देखते हैं कि हमारे छोटी आई और आई तो अपने रूम में घुसी, उसके बाद क्या सब लिए और नहीं लिए और वो निकली।
हम्म। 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 हम्म हम्म।
और ये एक लड़का के साथ हमारे मतलब भाई का लड़का है, तो निकली तो हाँ हमको उस टाइम पता नहीं था।
अच्छा। हम्म।
बाद में हमको कान में सुनाई दिया हमारे जो मतलब बड़े भैया के जो बहू है तो वो बोले कि अरे रूपा का एक्सीडेंट हो गया।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो हम इतना सुने तो हमारा दिमाग उड़ गया।
हम्म।
जैसे हम मैंने कपड़ा खोले तो फिर वापस ये ये कर लिए पहन लिए।
हम्म। हम्म।
तो देख रहे हैं कि वो लड़का और हमारी छोटी जा रही है वहाँ पे।
हम्म अच्छा।
जा रही है हम भी पीछे पीछे भाग रहे हैं।
हम्म।
जाने के बाद फिर हमारा कोई मतलब परिवारजन ही मिले मोटरसाइकिल पे तो उस पे वो, वो लड़का हाँ हाँ हम नहीं गए।
पकड़ के चले गए आप नवादा चल गए। अच्छा।
हमारा जो ये जो छोटी है ये और वो लड़का दोनों मिलके चला गया।
हम्म हाँ। हम्म। छोटी कौन है?
छोटी है हमारी छोटी बहू है।
अच्छा अच्छा छोटी बहू है।
हाँ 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 तो बहू नहीं है हमारे बाबू हैं।
अच्छा हाँ हाँ। हाँ बाबू मतलब। हाँ।
तो ये दोनों चला गया।
हाँ।
तो बाद में हम लोग क्या किए हमारे बड़े भाई भी आए आए हुए थे।
हम्म हम्म।
तो हम फिर बाद में हम गए खानपुर।
हम्म।
खानपुर से हम लगभग आठ बजे तक वहाँ पर रहे। तो हमको गाड़ी नहीं मिला।
हम्म। हाँ।
गाड़ी नहीं मिलने के बाद हम आ गए गाँव।
हम्म।
यहाँ पर हम हमारी बड़ी भाभी हैं ये भैया ऐसे सब मिल के गाड़ी रिजर्व किए फिर गए नारदीगंज।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो नारदीगंज में गए तो वहाँ पर से फिर बोला या, हम गाड़ी वाला बोला इससे आगे हम नहीं जा पाएँगे।
हम्म। हम्म हम्म।
फिर कल होके हम लोग पटना गए।
हम्म।
पटना में जाने के बाद इसकी हालत तो साहब देख के हम तो एकदम हमारा दिमाग खराब हो गया।
तब तक आपकी भतीजी जो थी पटना चल गई थी। तब तक रेफर डॉक्टर कर दिया था।
पटना चले गए थे। हाँ ये पूरे मरी मरी हुई अवस्था है ये एकदम जैसे तो पूरा मर ही गई थी आप समझिए हाँ।
हाँ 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 हाँ।
तो वहाँ पर हम उनको हम देखे हैं।
तो क्या लगता है आपकी बच्ची भतीजी जो है एक्सीडेंट की थी या कोई मारपीट किया था?
हाँ हाँ हम्म, हाँ।
क्योंकि जो आरोप लगा रही है बच्ची दूसरे तरह लगा रही है।
बच्चे से अब मालूम पड़ा जब इसका होश आया तो मालूम पड़ा कि बच्चे खाना बना रही थी।
हम्म हम्म
इसका भाई है जो ट्यूशन जाता है सात बजे से।
हम्म
तो सात बजे ट्यूशन जाता है तो उसके लिए खाना बना रही थी।
हम्म हम्म
तो खाना बना रही थी तो वो सात बजे तो इसका भाई निकल गया।
हाँ।
बाद में उसका फ़ोन आया।
हम्म
फ़ोन आने के बाद बोला कि ठीक है। और उसी टाइम मतलब दाल बैठा के चले गए थे नहाने।
हम्म।
नहा वहा के आई कंघी भी नहीं की थी।
हम्म
उस टाइम आया तो बोला कौन है? तो बोला मैं गोलू हूँ।
हम्म हम्म हम्म
तो बोला ठीक है तुम आ जाओ। और हाँ तुम्हारा भाई को मैं पकड़ के रखा हूँ यहाँ पे।
हम्म हम्म
अगर तुम अगर तुम अपने यहाँ पर तो ढेरों सारा हमारे परिवार जन है नवादा में तो अपना परिवार को और पुलिस को बताए तो तुम्हारा भाई को हम इधर ही मार के फेंक
हम्म हम्म हम्म। इस तरह का जो है धमकी दे दिया, डरा दिया, ये लड़की डर गई,
इस तरह का धमकी दिया डरा दिया। ये लड़की डर गई और डर के आ, हाँ हाँ वो बोला फिर बोला कि मैं गाड़ी यहाँ पर लेके आया हूँ।
अकेले चल गई लड़का से मिलने के लिए। हाँ
काला कलर का गाड़ी था अपाचे था।
हाँ लड़की पर बैठ, लड़की जो है गाड़ी पर बैठ गई। हाँ हाँ
हाँ बैठ के इसको लेके गया और पड़पा कोई है इधर राजगीर के उधर तो इसको उधर लेके गया ले जाने के बाद इसको ले जाने का जी हाँ
अच्छा अच्छा। हम्म। माने पड़पा नारदीगंज तरफ़ राजगीर तरफ़। हाँ
में
हाँ हाँ।
हाँ हाँ
मारपीट हुआ है तो वहाँ पर ने हम देखे हैं ने पुलिस देख
तो इसको ले जाने के बाद इसका पहले उतार के पहले आँख में हिट करता है।
हाँ।
हिट करने के बाद इसका पहले आँख में कुछ फेंकता है जैसे जलने लगा उसके बाद लाठी से ये बोली है पीड़िता लाठी से मारा इसको मा, माथा में मारा है पीठ में मारा है मतलब मार के इसको एकदम अधमरा कर दिया।
हाँ। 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 हम्म हाँ। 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 हम्म। हम्म।
और ये भी बोले कि हम ये जब बेहोश हो रही थी तो उसके बाद चार लड़का और देखी किंतु पहचान नहीं पाई बेहोश हो गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद ही इसका एक महीना के बाद इसका होश आया है।
डेढ़ महीना।
क्या लगता है इसके साथ क्या क्या हुआ होगा?
हाँ। सर इसके साथ तो क्या होगा दुष्कर्म हुआ है कि नहीं हुआ तो ये बेचारी को भी नहीं मालूम है। हाँ।
मेडिकल चेकअप हुआ है कुछ?
हाँ।
प्रशासन मेडिकल चेकअप कराए हैं?
जी।
हो गया है।
हाँ अभी क्या है हुआ नहीं हुआ रिपोर्ट नहीं।
रिपोर्ट नहीं आया।
मैंने दो महीना के बाद हम लोग को अपना अपना अथी से करवाए।
हाँ हाँ हम हाँ हाँ।
आप लोग करवाए हैं।
हाँ मैंने प्रशासन
सरकार की तरफ़ से नहीं हुई।
नहीं हुआ।
अपना खुद आप करवाए हैं।
हाँ हाँ अब
हाँ।
मैंने नवादा वाला एस पी
हाँ अभी वो नादीगंज के ऊपर प्रेशर पड़ा था तो आए थे तो नादीगंज जो दरोगा उसी के अंडर में सब हुआ है।
हाँ हाँ। हम्म। तो अभी तक लड़का क्या हुआ? लड़का घर में रह रहा है या भागा हुआ है?
नहीं
भागा हुआ है सर लड़का का तो कुछ अता पता ही नहीं है। अता हाँ हाँ
जब से जब से इसके साथ में उस तरह का कुकृत्य किया उसके बाद वो भाग गया है।
हाँ उसी रात
भाग गया है घर आया ही नहीं।
घर आया ही नहीं है। प्रशासन क्या करता है? प्रशासन क्या क्या कहना है?
प्रशासन का तो को, कुछ कहना ही नहीं है हम वो बोल रहे हैं हाँ हम एक्शन लेंगे।
प्रशासन प्रशासन जो है आ, वो छेड़खानी का ये केस बनाना चाह रहा है इसके साथ में जो घटना है वो दिखाना चाहता है या एक्सीडेंटल करना चाह रहा है?
हाँ। वो अभी वो वो अभी भी एक्सीडेंटल के ऊपर ये ज़्यादा ज़ोर दे रहा है।
मतलब एक्सीडेंटल बताना बता रहा है है ना?
हाँ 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 अभी तो वहाँ पर बोला गया है कि मैं एक हफ़्ता के अंदर लाऊँगा।
हाँ।
हाँ एक हफ़्ता के ला, अंदर लाऊँगा नहीं तो जो करना है मतलब कुर्की फुर्की जो भी है हाँ।
एस एसपी साहब से मिले हैं आप लोग?
हाँ एसपी साहब से मिले वो आश्वासन दिए हैं।
दिए हैं।
हाँ।
तो समझ सकते हैं एक्सीडेंटल परिवार वालों को भी सूचना मिला था कि बच्ची एक्सीडेंट हो गई है क्योंकि उस अवस्था में थी बेहोशी की अवस्था में तो समझ सकते हैं कि कोई भी परिवार समझेगा और कोई भी जो लोग देखेंगे वो भी समझ गए होंगे।
हाँ।
लेकिन मामला कुछ और है। मामला यहाँ प्यार मोहब्बत का था बुलाकर कुछ करना चाहता था। ये लड़का जो लड़की जो है वो उस आशिक के फेर में नहीं फंसना चाह रही थी। अब जो है जो करना चाहता था ये मंजूर नहीं इसका था जिसके कारण जो है मारपीट करके जो है गंभीर रूप से जो है मार के बेहोश हालत में छोड़ देता है है ना? छोड़ देता है।
हाँ जी हाँ।
और प्रशासन भी समझिए कि इस घटना को जो है मिट्टी डालना प्रारंभ कर देती है पढ़ना पर्दा डालना प्रारंभ कर देती है और इस पूरी घटना को जो है एक्सीडेंटल बता रही है।
पूरा नीपापोती के चक्कर में पड़ा हुआ सर हाँ हाँ।
ये घटना को ये ये घटना जो है मारपीट का है ये घटना जो है
और जिस दिन सर एफ I R हम लोग लिखा रहे थे
छेड़खानी का है दुष्कर्म का है ये घटना पर जाँच होना चाहिए। ब, बजाय पुलिस जो है एक्सीडेंटल करके रफा दफ़ा कर देना चाहती है।
किंतु एक बात हम नहीं समझ में आ रहे थे सर जिस दिन हम लोग एफ I R लिखा रहे थे उस दिन वहाँ पर जो वहाँ पर जो थाना प्रभारी था वो बोल रहा था कि ये लोग मान नहीं रहा है।
हाँ। हाँ। हाँ।
ये लोग मान नहीं रहा है और बोल रहा है कि मतलब जो भी एक्सप्रेशन जो भी है तो ये ये सब सब इसमें लिख दे रहा है जो भी धारा वारा।
हम्म, हाँ। क्या लगता है न्याय मिलेगा आपकी बच्ची के साथ में?
अभी तक तो हम कुछ नहीं ले- मतलब बोल सकते हैं सर। पुलिस का कोई कार्रवाई नहीं देख रहे हैं तो क्या हम आशा कर सकते हैं? कोई एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं हम लोग का।
बिल्कुल परिवार जो है दुखी हैं, ये बच्ची की पीड़ा के लगभग 10 से 12 लाख इलाज में भी लगा दिए हैं। तो हम एक बार जो भी दर्शक देख रहे हैं, चूंकि इस लड़की को अभी तक न्याय नहीं मिला है, आपने सहयोग किया, इस वीडियो को, इस बच्ची को फोटो को शेयर किया था लिख लिख के, तो ये जीवित तो बच गई है, लेकिन आपकी सहयोग की आवश्यकता है। आप यदि इस वीडियो को शेयर कीजिएगा तो इसके साथ में न्याय मिलेगा और जो इसके साथ में दोषी, जो उस तरह की दुराचारी, जिस तरह की कुकृत्य इसके साथ में किया है, बेरहमी से मारपीट किया गया है, जो तरह जिस तरह से शोषण इसके साथ में किया है, तो उस अपराधी के साथ में जो है सजा तक जाएगा, सजा होगा और वो जेल के सलाखे सलाखे के पीछे जा, जाएंगे वो लोग। तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा ताकि इस बच्ची को न्याय मिलेगा, है ना।
चाहते हैं हमारे बच्चे के साथ जैसा ये हुआ है सर, हम उसको फांसी का मांग चाहते हैं।
फांसी का मांग है। तो इस वीडियो को एक बार, ये लड़की जो का जो है एक बार आपकी मदद की आवश्यकता है, इस वीडियो को एक बार और शेयर कीजिए और लोग तक पहुंचाइए ताकि बिहार के जो मुखिया हैं वहां तक वीडियो पहुंचे और इस केस के गंभीरता से जांच हो और न्याय हो, दूध का दूध पानी का पानी हो।
हाँ।
धन्यवाद।